नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Android setting पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि हम अपने एंड्रॉयड फ़ोन के show taps option को कैसे enable करें। show taps option kya hota hai अगर आप लोगों को नहीं पता है तो डोंट वरी, इस वीडियो में मैं ये भी बताऊंगा कि show taps kya hota hai. चलिए आप लोग आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, मैं जहाँ कहीं भी टच कर रहा हूँ यहाँ पर एक छोटा सा गोला सा आइकन दिख रहा है, इसी को show taps कहते हैं। show taps मतलब जहाँ कहीं भी टच करने पर शो करें, यानी कि दिखाए कि यहाँ पर टच किया गया है, उसी को show taps कहते हैं। देखिए मैं जहाँ कहीं भी टच करता हूँ वहाँ पे एक छोटा सा गोला सा वाइट का है आइकन, वो दिख रहा है। यदि आप लोग इस इस तरह का सेटिंग अपने मोबाइल में भी enable करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं। तो ज़्यादा समय न गंवाते हुए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है how to enable show taps. तो चलिए हम इसके लिए अपनी सेटिंग में जाते हैं। तो यहाँ से हम अपना सेटिंग ओपन कर लेंगे और उसके बाद यहाँ से नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ से जाएंगे एडिशनल सेटिंग पर। यहाँ पर एडिशनल सेटिंग आप लोग देख रहे हैं, उस पर हम क्लिक करेंगे। तो यहाँ से जाने के बाद अब यहाँ पर देख रहे हैं डेवलपर ऑप्शन, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। दोस्तों अगर आप लोग ये नहीं जानते कि डेवलपर ऑप्शन कैसे enable किया जाता है तो डोंट वरी, मैंने एक वीडियो इसके पहले बना दिया है कि डेवलपर ऑप्शन कैसे enable करें। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, जाके देख लीजिए। क्योंकि हर मोबाइल में डेवलपर ऑप्शन रहता तो है लेकिन ये enable नहीं रहता, इसे enable करना पड़ता है। तो चलिए इस पर हम क्लिक करते हैं और यहाँ से नीचे स्क्रॉल करेंगे। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि show taps, यहाँ पर लिखा है show taps, ये हमारा enable है, इस इसलिए मेरा मतलब जहाँ पर टच कर रहा हूँ शो है। अगर इसे हम डिसेबल कर देते हैं तो जहाँ कहीं भी टच करूँगा, देखिए कहीं भी टच कर रहा हूँ शो नहीं कर रहा है। अगर इसे हम enable करेंगे तो कहीं भी टच करेंगे देखिए शो कर रहा है। तो इस तरह से आप लोग अपने एंड्रॉयड फ़ोन के show taps option को enable कर सकते हैं और इसका फुल एंजॉय ले सकते हैं। मतलब ये सेटिंग बहुत ही अमेजिंग है, बहुत ही अच्छी सेटिंग है, क्योंकि हम जहाँ कहीं भी टच करते रहते हैं हमें पता चलता है कि हमने यहाँ टच किया है या या इसका उपयोग सबसे ज़्यादा इमेज एडिटिंग में किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम लोगों ने जाना कि अपने एंड्रॉयड फ़ोन के show taps option को कैसे enable करें। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए और इस चैनल को subscribe कर दीजिए और ऐसी ही नई वीडियो के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। धन्यवाद।